तो हमेशा परीक्षित जो बने उनके लिए कुश आसन लाना चाहिए। बाजार में मिलता है कुश आसन, कांस को होता है। और मालूम है ये कुश आसन जो कांस का बनता है ये सबसे ज्यादा पवित्र क्यों माना गया? बताई तो थी हमने, पर बहुत दिन हो गए उस मंदिर पर, गांव वाले मंदिर पर जब कथा चलती थी तब बताया था कि जिस समय गरुड़ जी अमृत का कलश लाए थे, गरुड़ जी अमृत का कलश लेकर के आए थे, और वो अमृत का कलश जिस समय भगवान ने बंटवारा किया था अमृत का, तो अमृत की धार कांस पे गिरी थी, कांसों पे, और सर्पों ने देख लिया था उसे। आपने देखा सांप को जीभ निकालते कभी? बीच में से फटी हुई है, ये फटी हुई नहीं थी पहले। अब कांस के ऊपर अमृत गिरा तो सबसे पहले सांपन नहीं चाटो, सांपों ने। अब जब सांप उस अमृत को कांसों के ऊपर चाट रहे थे तो जीभ के दो भाग हो गए, और कांसों पर ऊपर पड़ने से अमृत की धार सबसे सर्वोत्तम उच्च प्रकृति का आसन फिर कांस का ही माना गया अमृत के पड़ने से। ध्यान करना, नेक देर की सोबती अमृत की धार की, तो अच्छे लोगों की संगत अगर नेक ही मिल जावे वो ही काफी है, वो ही तारण कर देती है। आपने देखा, हमने बताया कई बार क्या शिवजी और पार्वती के, पार्वती मैया के उधर से कोई संतान नहीं जन्मी थी, उधर से कोई नहीं जन्मा था, न दोनों लड़के और दो ही लड़की थी उनमें। शिवजी पार्वती पर दो ही लड़की थी, लेकिन लड़की कैसे हुई? एक बार कथा का प्रसंग थोड़ा सा हटके ध्यान से सुनना सब। एक बार जब भगवान विष्णु और गरुड़ की पीठ पर बैठ करके सवार होकर के और जिस समय भोले बाबा के पास पहुंचे थे कैलाश पर्वत पर भगवान शिव जी के दर्शन को, तो जैसे ही वो धीरे धीरे गरुड़ उतरा पर्वत पे, तो गरुड़ की पीठ में से जब भगवान उतर के चले थे शिवजी के पास, तो शिवजी की गर्दन में जो काली नाग पड़ा हुआ था, और जा बात है तुम जानते ही हो, सांप को गरुड़ को बैर है, अच्छी तरह बैर है। छो सुबह जो सांप ने और गर्दन लंबी करके और जीभ निकाल के फुसकार मारी गरुड़ माओ, गरुड़ हंस गए।
एक बार घूम के फिर फुसकार मारी, फिर गरुड़ हंस गए। और इतने शिवजी और भगवान विष्णु दोनों बात कर रहे थे आपस में, और तब तक बा गरुड़ के काया पर फुसकार काली नाग ने फिर मारी। सो गरुड़ ने कही का सुन, अच्छी जगह पे बैठो है ना, ध्यान से सुनना क्या कही है, अच्छी जगह पे बैठो है, ताते बच गए नहीं तेरो तो मैं भोजन खाता हूं। गरुड़ जी सांप को ज्यों का त्यों खा जाते हैं, पूरा निगल जाते हैं सांप को। सो गरुड़ भगवान कह रहे हैं, कहने का न्यों का कि तू बैठो अच्छी जगह पे, ताते बच गए तई देर। सोता बंधुओं, तो जैसे ही चौथी बार फिर फुसकार मारी, गरुड़ कह रहे हैं मेरे भगवान को हुक्म ना है, मान जा कही, अब ही मान जा, देख न्या हथवा तई रही। भौतेरो गरुड़ ने समझाओ, पर पांचवी बार फुसकार फिर मार मार चौदाई जा तुम अब अजमा लो, जाको हिमाती धींगरा हो पीछे बुर्र को तो कहूं तो बात है मालूम मेरे हिमाती जब भोले बाबा आए, तो जब पांचवी बार फुसकार मारी तो श्रोता बंधुओं गरुड़ ने एक ही पंख हिलाया, केवल एक, और जाओ एक पंख उठा के मारो धरती में, गर्दन में फांसी लग गई उस शेषनाग के, उस काली नाग के। और जाकर काली नाग बेचैन भव और सामने गरुड़ जी हैं और कही का अगली बार अगर तेने नेक जीवो लिखा दई तो तेरा बचवैया दुनिया में कोई नहीं हो, चाहे भली मेरे मालिक को दोष लगा मैं। सो काली नाग गर्दन में तो उतर के पीठ पे है कि सड़क के बामी में चलो, डर के मारे। अब शिवजी बैठे थे और भगवान से बात हो रही थी और चंद्रमा सिर पर सवार था, चंद्रमा। तो तब कही चंद्रमा ने कि प्रभु शरीर पे तो तुम्हारे पे क्यों जने, मैं तुम्हारे ऊपर हूं, गंगा जी तुम्हारे ऊपर हैं और जो काली नागू तुम्हारे ऊपर हो, पर तुमने सबसे ज्यादा प्यार करो तो जाइत करो। जा काली नाग से इतना प्यार किया कि तुमने इसे अपने कंठ में वास दिया, गले में। सो महाराज जात तुमने यार ही ज्यादा करी है, आज सबसे पहले बेही बात। कितना बड़ा संकेत है। और दुख किसका होता है? दुख भी उसी का ज्यादा होता है जिस पर तुम सबसे ज्यादा प्यार करते हो, जिसके ऊपर तुम सबसे ज्यादा लाड़ प्यार करते हो, और बुत में जब धोखा देते हो तो सबसे ज्यादा कष्ट होता है। इतना ही कहा था और चंद्रमा को इतनी बात कही के, और जगदीश चाचा जो हंसी आई ऊपर, तो चंद्रमा के नेत्रों में अमृत वास करता है, चंद्रमा के नेत्रों में। सो अब कबू कबू देखियो परीक्षित जी, तुमने क्या तो रो तब आंसू निकलेंगे और क्या तुम हंसिया तब निकल जाता है। चंद्रमा के दोनों नेत्रों से अमृत की दो बूंद गिरी और बैठे काहे पे शिव जी? शेर के आसन पे। शेर की तुमने देखियो कबू मूर्ति देखना तुम, तो जिस आसन पर बैठे हैं शिवजी वो शेर की खाल है, और शिवजी जहां बैठे हैं दोनों पैरों के पास शेर का मुंह बना हुआ मिलेगा तुम्हें, देख लियो कबू शेर का मुंह। सो परीक्षित जी, चंद्रमा के दोनों नेत्रों से और जो अमृत की दो बूंद गिरी, वो शेर की जो खाल पड़ी थी वो शेर के मुंह में गिरी। अब जो शेर के मुंह में गिरी, एकदम शेर ने दहाड़ मारी है, क्योंकि अमृत का काम है जिंदा करना। और जैसे वो शेर जिंदा है कि दहाड़ मारी, सो पीछे बंद रहो नंदीसुर। सो नंदीसुर ने कही कि तब ते नंबर हो जा काली नाग पे ही, अब के नंबर आएगो मुंह पे। क्यों कि शेर बैल को खा जाता है, गरुड़ नाग को खा जाता है और शेर बैल को खा जाता है। सो नंदीसुर पीछे बंद रहे, सो बेहू वाले से किनारों करके डर के मारे। सोता बंधु, काली नाग छोड़ गया, नंदीसुर बैल छोड़ गया। अब भोले बाबा को कष्ट हुआ कि जिन पे मैंने सबसे ज्यादा हित करो दोनों पे, वो बेसंग छोड़ गए। सोता बंधु दोनों हाथ सामने किए हुए थे, तो उस समय इतना कष्ट हुआ भोलेनाथ को कि दोनों आंखों से आंसू की दोनों बूंद दोनों हाथों पे गिर गई। दोनों हाथों पे आंसू गिरे आंख से। तो एक सीधे हाथ से जो लड़की जन्मी थी वो ही थी सुनैना। शब्द बता रहा, नाम बता रहा है, सुनैना, नैन से पैदा हुई। और बाएं हाथ पर जो बूंद गिरी थी आंसू की वो ही थी सुलोचना। लोचन शब्द भी नेत्र के लिए है, लोचन शब्द आंख से कहते हैं। तो भगवान शिव जी के दोनों नेत्रों से सुनैना और सुलोचना, ये दोनों बेटियां जन्मी थी। तो सुनैना जब महाराज जनक ने भजन किया था, जनक जी ने जब तपस्या की थी, तो सुनैना तो दे दी थी जनक को, अब रह गई थी सुलोचना। और सुलोचना का विवाह कैसे हुआ ये कथा कल हम तुम्हें बताएंगे, अब इतना समय नहीं है कि सुलोचना का विवाह कहां किया। और रामायण में उसका संकेत भी आया है, रामचरितमानस में एक चौपाई आई है लक्ष्मण परशुराम संवाद में, क्या मात पिता ऋण भय उन्हीं के और गुरु ऋण रहा सोच जी के। ये लक्ष्मण ने कहा था परशुराम से कि माता पिता का कर्ज तुमने अदा कर दिया है, पर गुरु का कर्ज तुम पे अब तक बाकी है। वो गुरु का कर्जा कौन सा था, ये कथा कल हम तुम्हारे सामने बताएंगे। दूसरी बात।